गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स। पिछली क्लास में अपना five point, one point three exercise चल रही थी, उसमें अपने बच्चों, कुछ बच्चों के थोड़े डाउट आए। वो डाउट करने के लिए सबसे पहले अपन करते हैं एग्जाम्पल नंबर टेन। एग्जाम्पल नंबर टेन क्या है अपने पास? एग्जाम्पल नंबर टेन है जो सेकंड टाइप ऑफ क्वेश्चन है इसका कि five minus root three is irrational. Prove that five minus root three is irrational. तो देखो इसको कैसे करेंगे। फाइव माइनस अंडर रूट थ्री को इरेशनल प्रूव करना है तो वही सेम मेथड रखेंगे हम। इसको सबसे पहले रेशनल नंबर एज्यूम करेंगे। Let's assume five minus root three is a rational number and we know that any rational number can be so that in the form of p by q form. तो फाइव माइनस रूट थ्री है, इसको अगर हमने रेशनल नंबर माना तो हम इसको किस फॉर्म में लिख सकते हैं? P by Q form में डिनोट कर सकते हैं। Then five minus root three is equal to a upon b, where a and b are integers. वहां पे ए और बी क्या है? इंटीजर्स हैं। इंटीजर्स हैं तो इंटीजर्स को p by Q form में लिखो तो रेशनल नंबर ही आएगा। फिर हमने लिखा कि जो अंडररूट होगा उसको एक तरफ रखना है और बाकी जितने भी नंबर होंगे, नेचुरल नंबर होंगे, उनको ट्रांसपोज, ट्रांसपोज करना है अपने। तो हमने लिखा five is equal to root three का ट्रांसपोज किया हमने right hand side, then we get a upon b plus under root three. ध्यान रखो इसमें करना क्या है, जो भी अंडररूट में वैल्यू होगी या जो भी नंबर इरेशनल होगा, जैसे अंडररूट थ्री एक इरेशनल टाइप है तो इसका हम ट्रांसपोज करेंगे, then five we get five is equal to a upon b plus root three. अब ये अकेला रह गया, यहाँ पे तो अगर हम फाइव को ट्रांसपोज करते तो इसके साथ माइनस का साइन रहता, अब माइनस का साइन है नहीं, ए बाई बी का भी ट्रांसपोज कर दो, then you get five minus a upon b is equal to root three. जो हमारा टारगेट था कि एक तरफ क्या आना चाहिए, सिर्फ और सिर्फ अंडररूट का नंबर आना चाहिए, तो वो आ गया हमारे पास। इसका एलसीएम लेते हैं हम, एलसीएम आएगा बी, वन का डिवाइड बी में बी टाइम, बी का मल्टीप्लाई फाइव से फाइव बी, माइनस है तो माइनस, बी का डिवाइड बी में one time, then we get one into a is equal to a. तो ये रिलेशन आ गया अपने पास।
कोई भी दो इंटीजर सोच लो, चाहे वो प्लस के हो चाहे माइनस के हो, कोई भी दो इंटीजर ले लो, जैसे minus two plus three upon में नाइन एट ले लिया हमने, इंटीजर्स ले लिया हमने तीन, इसको सोल्व करेंगे तो कितना आएगा वन बाई एट। तो किसी भी इंटीजर्स को अगर हम सोल्व करते हैं तो वो हमेशा क्या आता है, एक रेशनल नंबर आता है। किसी भी इंटीजर्स को अगर हम सोल्व करते हैं तो वो क्या आता है, रेशनल नंबर आता है। तो इसका मतलब ये तो हमारा एक रेशनल नंबर हो गया। It means five b minus a upon में b is a rational number, but root three is a irrational number. Root three हमने प्रूव कर रखा है पहले से, वो पहले से क्या है, इरेशनल नंबर है। तो क्या रेशनल और इरेशनल नंबर इक्वल पॉसिबल है? नहीं। Rational irrational number can not be equal, वो इक्वल पॉसिबल नहीं है कभी भी। It means हम क्या कहेंगे, because a and b are integers, a and b are integers, so 5b minus a upon b is a rational number, but under root 3 is irrational. तो हमने लिखा a and b are integers, a और b integers हैं, तो जो ये फॉर्म होगी 5b minus a upon में b is rational number, but under root 3 is irrational number and it can not be equal. और ये दोनों क्या नहीं हो सकते, इक्वल नहीं हो सकते। अगर इक्वल नहीं हो सकते it means हमने जो एज्यूम किया वो हमारा एजम्पशन रॉन्ग है। Therefore this is contradiction of our assumption. Hence 5 minus root 3 is irrational. यही आपको प्रूव करना। इस मेथड से आपको करना है। सिंपल सा एक मेथड है इसमें कि सबसे पहले इसको एक रेशनल नंबर एज्यूम करो। 5 माइनस रूट थ्री जो भी इरेशनल नंबर गिवन होगा उसको रेशनल नंबर एज्यूम करो। रेशनल नंबर आने के बाद तो रेशनल नंबर होगा उसको हम पी बाई क्यू फॉर्म में राइट कर सकते हैं। तो हमने लिखा 5 minus root three is equal to a by b, where a and b are integers. A B क्या है, इंटीजर्स थे। तो अब हमारा टारगेट क्या होगा, इतना करने के बाद जो अंडररूट का जो नंबर होगा, जो इरेशनल नंबर होगा, यानी सिर्फ अंडररूट का नंबर, एक ही नंबर को अंडररूट में रखेंगे। तो अंडररूट में रखने के लिए माइनस का इस तरफ ट्रांसपोज किया, ये प्लस का हो गया।
फिर ये ए बाई बी इसको ट्रांसपोज किया, माइनस का हो गया, एलसीएम लिया तो ये फॉर्म आ गई। अब ये तो एक रेशनल नंबर है, क्यों? क्योंकि हमने अभी एक एग्जांपल लेके देखा कि दो इंटीजर्स ले लो, कितने भी इंटीजर्स ले लो, अगर उनको p by q form plus minus कुछ भी करते हैं तो वो हमेशा किस फॉर्म में रहते हैं, रेशनल नंबर में ही रहते हैं। तो ये तो रेशनल नंबर हो गया, लेकिन ये इरेशनल नंबर है। तो रेशनल और इरेशनल नंबर कभी भी इक्वल नहीं हो सकते। तो रेशनल और इरेशनल नंबर कभी इक्वल नहीं हो सकते। तो हमने क्या लिखा, a and b are integers, so five b minus a upon b is rational number but under root three is irrational, therefore this is contradiction of our assumption. ये हमारे अजम्पशन का अपोज करेगा, या फिर ये लिख सकते हो कि this is oppose of our assumption, hence five minus root three is irrational. इसलिए ये क्या हो गया, एक इरेशनल नंबर हो गया। क्लियर है? ठीक है, चलो next example, three under root two is irrational, ये प्रूव करना है। अब मेथड चेंज नहीं करेंगे, three under root two is irrational prove करना है तो इसको सबसे पहले वही let's assume three under root two is rational number. हमने इसको क्या एज्यूम करेंगे, three under root two is a rational number. और अगर ये रेशनल नंबर है तो इसको किस फॉर्म में डिनोट कर सकते हैं हम, पी अपॉन क्यू फॉर्म में। Then three root two is equal to a upon b, where a and b are integers, a and b are integers. Target वही है, एक तरफ रूट अकेला रहना चाहिए। ये कितने नंबर में ये प्रोसेस कब होती है, जब एक नंबर का क्वेश्चन हो। तीन नंबर का क्वेश्चन होगा तब कौन सी करेंगे, पहले under root three, under root two जो भी अंडर रूट में होगा उसको इरेशनल करेंगे। जैसे हमने लास्ट पिछली क्लासों में किया था कि under root three is irrational prove करना है, अंडर रूट टू इरेशनल प्रूव करना है, अंडर रूट फाइव करना है, तो पहले वो मेथड फॉलो करेंगे फिर आगे ये करेंगे। ठीक है, लेकिन यहाँ भाई हमें इसको किस तरह से ट्रीट कर रहे हैं, एक नंबर का क्वेश्चन की तरह। तो थ्री मल्टीप्लाई में इधर आएगा होगा डिवाइड में, then under root two is equal to a upon three b. Three multiply में था, इस तरफ आया तो ये किसमें हो गया, डिवाइड में। अब देखो फिर से ये तो इरेशनल फॉर्म है, इरेशनल नंबर है, और जबकि ये क्या है, रेशनल नंबर है। तो क्या ये इक्वल पॉसिबल है? ये रेशनल नंबर हो गया, ये इरेशनल नंबर हो गया, क्या इक्वल पॉसिबल है? ये इक्वल पॉसिबल नहीं है। तो हम इसमें क्या लिखेंगे, because a and b are integers, So a upon three b is rational number but under root two is irrational. वही लाइन लिखी हमने कि ए और बी इंटीजर्स है तो किसी भी इंटीजर्स का रेशियो उसको हमेशा कन्वर्ट करेगा रेशनल नंबर में, लेकिन अंडर रूट टू तो डायरेक्ट ही क्या है, एक इरेशनल नंबर है, तो हम क्या लिखेंगे, therefore this is contradiction of our assumption, so 3 root 2 is irrational. 3 root 2 क्या है, इरेशनल है। This is contradiction of our assumption, so 3 root 2 is irrational. ठीक है, I hope in this class your doubt is clear. 5 जैसे माइनस रूट थ्री होगा तभी हम यही प्रोसेस करेंगे, थ्री रूट टू इस फॉर्म में होगा तब भी यही प्रोसेस करेंगे। हमें सिर्फ एक को इरेशनल दिखाना है, एक को रेशनल दिखाना है, दोनों इक्वल पॉसिबल नहीं हो सकते, तो ये हमारे एजम्पशन को क्या करेंगे, अपोज करेंगे। अपोज करेंगे तो ये क्या हो जाएगा, अपना एजम्पशन रॉन्ग, और अगर एजम्पशन रॉन्ग है तो ये क्या हो जाएगा, इरेशनल हो जाएगा। ठीक है, तो अब इससे अगली जो एक्सरसाइज होगी 1.3 में अगर कोई डाउट आता है तो अपन नेक्स्ट क्लास में इसको डिस्कस करेंगे। Thank you.